एक डोज लग गया होगा, लेकिन उसके बावजूद भी मेरी आप सब मित्रों से प्राशना भी है, सदन में भी सभी साथियों से प्राशना है, कि हम सब कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करने में सहयोग दें, अब ये वैक्सिन जो है, बाहू पर लगती हैं, और जब वैक्सिन बाहू पर लगती हैं, तो आप बाहू बली बन जाते हैं, और कोरोना के खिलाफ लड़ने के लिए बाहू बली बनने का एक ही उपाय है, कि आपके बाहू पर वैक्सिन लगवा दीजिए, अब तक 40 करोड से ज़्यादा लोग कोरोना की खिलाब लड़ाई में बाहुवली बन चुके हैं आगे भी बहुत तेज गती से इस काम को आगे बढ़ाये जा रहा है यह पैंडेमिक ऐसी महामारी है जो पूरे विश्व को अपनी चपेट में लिया हुआ है पूरी मानवजाद को अपनी चपेट में लिया हुआ है और इसलिए हम चाहते हैं कि संसद में भी इस पैंडेमिक के समन में सार्थक चर्चा हो सबसे प्रात्वित्ता देते हुए इसकी चर्चा हो और सारे व्यहवारू सुझाव सभी मान्य सांसदों से मिले ताकि पैंडेमिक के खिलाप लड़ाई में बहुत नयापन भी आ सकता है कुछ कमिया रहे गई हो तो उसको भी ठीक किया जा सकता है और इस लड़ाई में सब साथ मिलकर के आगे बढ़ सकते हैं मैंने सभी फ्लोर लीडर से भी आगरे किया है कि अगर कल शाम को बेसमय निकाले तो पैंडेमिक के समन में सारी विस्तुत जानकारी उनको भी मैं देना चाहता हूँ तो हम सदन में भी चर्चा चाहते हैं और सदन के बहार भी सभी फ्लोर लीडर से क्योंकि लगातार मैं मुक्यमेंत्रियों से मिल रहा हूँ अलग-अलग फोरम में सब प्रकार की चर्चा हो रही है तो फ्लोर लीडर से भी मैं चाहता हूं कि सदन चल रहा है तो एक शुवीदा जनक होगा तो रूबरू मिलकर को इसकी बात होगी साथियों ये सदन परणामकारी हो सार्फत चर्चा के लिए समर्पित हो देश की जनता जो जवाब चाहती है वो जवाब सरकार को देने की पूरी तैयारी है मैं सभी मान्य सांसदों से सभी राजनितिक दलों से आगर करूँगा कि वो तीखे से तीखे सवाल पूछें भारदार सवाल पूछें लेकिन शांत वातावरण में सरकार को जवाब का मोका भी दे ताकि जनता जनार्दन के पास सत्य पहुंचाने से लोक्तंत्र को भी ताकत मिलती है जनता का भी विश्वाज बढ़ता है और देश की गती भी तेज होती है प्रगती की कि साथ वह शत्र अंदर की ववस्ता पहले की तरह नहीं है सब साथ बैठकर के बैठने काम करने वाले क्योंकि करिब करिब हम सब का वेक्सिनेशन हो चुका है मैं फिर एक बार कि आप सभी साथ्यों का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं और आपसे भी आगर करता हूं आप खुद को समाब लिए और हम सब मिल करके देश की आशा अकांख्षाओं को पार करने के लिए साथ मिल के प्रयास करें बहुत बहुत धन्यवाद साथियों